आवकाडो पॉकिट्स बनाने का समय 10 से 15 मिनिट चलिए आपको सिखाते हैं एक ऐसा पकवान जो पोश्टिक भी है और इसे बनाने में ज्यादा समय भी नहीं लगता देखिए आवकाडो पॉकिट्स बनाने के लिए जरूरी सामगरी एक पका और छिला हुआ आवकाडो, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, दो पूरी पीटा ब्रेट, आधा कब कटी हुई लाल और पीली शिमला मिर्च, 20 ग्राम या दो क्यूब्स कसा हुआ चीज, तीन से चार कटे हुए सलात के पत्ते, नमक स्वादानसार सवारने के लिए हमें चाहिए चीज स्लाइसिस, उपयोगी रसोई के बर्तनों में से हमें चाहिए एक कटोरा, मैशर और परोसने के लिए बर्तन पूर्व तैयारी के लिए अवकाडो को अच्छे से कस लें, अब इसमें लाल मिर्च पाउडर, लाल और पीली शिमला मिर्च मिला लें अब स्वाद अनसार नमक डालें और मिलाएं, अब इस मिश्रण में चीज मिलाएं और अलग रग दें मुख्य तैयारी के लिए पीटा ब्रट की पॉकिट्स बनाए और आवकाडो मिश्रन अच्छे से भरे अब इसमें सलात के पत्ते भरे और चीज के स्लाइस डाले अब इसे अपनी मन पसंद सौस और डिप के साथ परोसे आप इसे अपने प्रियजनों को टिफिन में भी दे सकते हैं अगर आपको यह विधी पसंद आई तो इसे बनाए और तस्वीर खीच कर facebook.com slash vcook wedge पर अपलोड करें आप अपनी सुझाफ हमें info at vcook wedge.com पर भी जरूर लिखें